Hey beautifuls, welcome back to my channel. आजकल बालों का झड़ना बहुत ही ज़्यादा आम हो चुका है, चाहे वो लड़कियां हों या हो लड़के। हेयर फॉल ज़्यादा होने की वजह से आपके बालों का वॉल्यूम कम हो जाता है, जिसके कारण ज़्यादातर लोग अपने बाल भी कटवा देते हैं। आज मैं ना आपके लिए किसी हेयर मास्क की वीडियो लेकर आई हूँ और ना ही किसी हेयर ऑयल की, बट आज का ये जो टॉनिक है वो आपकी हेयर ग्रोथ को डबल कर सकता है और साथ में ही आपके बालों का झड़ना इंस्टेंट रोक सकता है। तो चलिए वीडियो देख लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है, तो ये कंप्लीट वीडियो आप ज़रूर देखें। अगर वीडियो अच्छी लगे, आपको लगे कि आपके लिए हेल्पफुल है, तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए एक ग्लास पानी और इस पानी को हमने सिम गैस पे रखना है। और सेकंड चीज़ आपने लेनी है कुछ नीम की पत्तियाँ। नीम की पत्तियों में मेडिकेटेड प्रॉपर्टीज़ होती है। ये आपके बालों के लिए एक नेचुरल हर्ब है जो कि ना सिर्फ आपके बालों का झड़ना रोकता है बल्कि आपकी हेयर ग्रोथ को भी डबल करता है। अब थर्ड इंग्रेडिएंट आपने लेना है एक ऑनियन। इसको मैंने क्रश किया है और क्रश करने के बाद इसका रस निकाल लिया है। दूसरी तरफ जो हमने नीम का पानी पकने के लिए रखा था वो आप देख सकते हैं ये सिर्फ 40% ही रह गया है, यानी कि आधे से भी ज़्यादा ये अच्छी तरह से पक गया है, क्योंकि मुझे नीम की ऑलमोस्ट पूरी गुडनेस चाहिए इस पानी में। अब इस पानी को आपने छान लेना है, सेपरेट कर लेना है और उसके बाद आपने इस नीम के पानी को ऑनियन के जूस में अच्छी तरह से मिक्स करना है। ये हल्का गुनगुना हो तब भी चलेगा। और फिर आपने इस पानी को अपनी बालों की जड़ों पे यानी कि हेयर रूट्स पर किसी कॉटन की हेल्प से या तो फिर ड्रॉपर की हेल्प से अच्छी तरह से लगाना है। इसको लगा के आप हल्के हाथों से सिर्फ 5 टू 10 मिनट्स मसाज कर लें, 5 मिनट ही काफ़ी होगा। और पूरी रात आप इसे लगे रहने दें। इसे आप मंथ में 4 टू 5 टाइम्स यूज़ करें। अगर आपको बहुत ही ज़्यादा हेयर फॉल है तो आप इसे और भी ज़्यादा यूज़ कर सकते हो। ये आपके बालों से डैंड्रफ भी दूर करता है, आपके बालों का झड़ना भी रोकता है और साथ ही साथ ये आपके बालों की ग्रोथ डबल भी करता है। और आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हो। ये ना ही कोई हेयर ऑयल है और ना ही कोई हेयर मास्क, बट यस ये आपके हेयर के लिए एक टॉनिक है। ये टॉनिक आपके बालों की ग्रोथ डबल करता है और इंस्टेंट आपके बालों का झड़ना रोकता है और साथ ही साथ ये डैंड्रफ की प्रॉब्लम को भी दूर करता है। तो आप इसको महीने में 4 से 5 बार ज़रूर लगाएं। I hope आपको वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा, तो लाइक ज़रूर करें और साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, साथ में ही नोटिफिकेशन बेल भी दबाएं अपडेट्स के लिए। And thank you so much for watching. Bye bye.